नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूँ। एक और आईटीआई होल्डर्स बच्चों के लिए वैकेंसी आ चुकी है, एक और मौका आईटीआई होल्डर बच्चों के लिए आ चुका है। पूरी डिटेल से बात करेंगे, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या क्राइटेरिया रखा गया है, सिलेबस कैसा होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस जानने के लिए इन दोनों का पता होना ज़रूरी है, एज ग्रुप क्या है, सीटों की संख्या कितनी है और क्वालिफिकेशन कौन-कौन भर सकता है, किस डिपार्टमेंट की वैकेंसी है। इन्हीं छोटे-छोटे पॉइंट्स पर हम आपको पूरे विस्तार से बताते हैं। फीस कितनी है, क्रूशियल डेट कितनी है, सो कंप्लीट वीडियो लास्ट तक आप ज़रूर देखिएगा। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह का अपडेट, कंटेंट और न्यूज़ नोटिफिकेशन इस चैनल पर आपको प्रोवाइड करवाते हैं। आइए एक वैकेंसी पर नज़र डालते हैं। My dear, notification आए हुए, शॉर्ट नोटिफिकेशन आया था, तीन चार दिन हो गए, अब इसका फुल नोटिफिकेशन आ चुका है जहां पूरी डिटेल हमें मिल चुकी है। शॉर्ट नोटिफिकेशन पर वीडियो डालना था लेकिन नहीं दिया आपको। वैकेंसी डिपार्टमेंट का नाम है IREL, ठीक है ना, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार के अधीन आता है और परमाणु ऊर्जा के अधीन आता है। इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड के नाम से बोलते हैं हम इसे, और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। हालांकि ये वैकेंसी मुंबई के लिए नहीं, वैकेंसी ये आपकी उधर उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, एमपी यहाँ के लिए वैकेंसी है। अच्छी बात यह है कि रेगुलर बेस पर वैकेंसी है, यानी परमानेंट वैकेंसी आ चुकी है। ट्रेड्समैन ट्रेनी के नाम से इसमें वैकेंसी आई है, जो कि आईटीआई वाले बच्चे इसमें भर सकेंगे। पूरी डिटेल से बात करेंगे, कौन-कौन भर सकता है, कंप्लीट वीडियो आप देखना, एक एक पॉइंट पर चर्चा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन 23 फरवरी 2024 से स्टार्ट हो चुके हैं, यानी आज दोपहर को ही 2 बजे शुरू हो गए थे। बस इसी का वेट कर रहे थे तो फिर आपको नोटिफिकेशन डालना था। 15 मार्च 2024 लास्ट डेट है, समय रहते अप्लाई ज़रूर कर देना। बहुत बढ़िया मौका आया है, मौके को छोड़ना नहीं है। ख़ास तौर से अगर आप इन राज्यों से बिलोंग करते हैं, मैं आपको डिटेल ट्रेड की बताने से पहले स्टेट बताता हूँ। वैसे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वैकेंसी है, सो पूरे भारत से इसमें कोई भी भर सकता है, वो तो कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है ना। उड़ीसा के लिए वैकेंसी है, केरला के लिए वैकेंसी है, उसके बाद में अगर हम और बात करें तो तमिलनाडु के लिए वैकेंसी है, भोपाल मध्य प्रदेश के लिए वैकेंसी है और वाइजैग आंध्र प्रदेश के लिए वैकेंसी है। ये यूनिट है जहां आपको पोस्टिंग दी जानी है। एग्जाम सेंटर कहाँ होगा वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन और कहाँ कितनी सीटें वो मैं बताऊंगा। ये है वो सीट स्टेट जहाँ वैकेंसीज होनी है, ऑल इंडिया से भर तो कोई भी सकेगा। तो अगर आप इन्हीं स्टेट से बिलोंग करते हैं तो क्यों ना इस अपॉर्चुनिटी का आप फ़ायदा उठाइए। आ जाइए जी, ट्रेड की और पोस्टों की बात कर लेते हैं। ओवरऑल यहाँ पर ट्रेड्समैन मेट की 67 सीट है और 500 यूनिट में इनको डिवाइड किया गया है।
पाँचों यूनिट में भी फिटर, इलेक्ट्रिशियन इनमें डिवाइड कर दिया, प्लांट ऑपरेटर में डिवाइड कर दिया। सो देखो पर्टिकुलर सीटों की संख्या तो घट ही जाएगी, क्योंकि ओवरऑल सीटें भी मात्र सड़सठ यानी सिक्सटी सेवन सीट है, तो पर्टिकुलर कम होनी है। फिर भी बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहले उड़ीसा वालों के लिए फिटर की तेरह सीटें हैं और इलेक्ट्रिशियन की बारह। अब उड़ीसा वालों के लिए तो मैं क्या ही बोलूँ, ओपीटीसीएल की वैकेंसी अभी रिसेंट कंप्लीट हुई थी, ओएमसी की वैकेंसी का एग्ज़ाम अभी फरवरी में हुआ है और ओएचपीसी वैकेंसी अक्टूबर 2023 में एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद ये मौका आ गया। अगर आप उड़ीसा से हैं और फिर भी पीछे रह जाते हैं तो कहीं ना कहीं हम लैग कर रहे हैं, अपनी तैयारी को बूस्टअप दीजिएगा, मौके बहुत मिल रहे हैं आपको। केरला के लिए बात करें तो फिटर की पंद्रह सीट है, जबकि केमिकल प्लांट ऑपरेटर अटेंडेंट के नाम से जो है वो एक सीट है, यहाँ पर एक वैकेंसी है। तमिलनाडु के लिए अगर बात करें तो फिटर की चौदह है, इलेक्ट्रिशियन की दो है। और उसके बाद में अगर मध्य प्रदेश के लिए यानी एमपी के लिए बिलोंग बात करें तो यहाँ तो देखो सबसे ज़्यादा बच्चे यहाँ यहीं से थे, लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे, एक मौका है, उसमें भी देखो इलेक्ट्रिशियन की मात्र एक सीट है, फिटर की दो। क्या कर लेंगे अब, ये इलेक्ट्रिशियन वाली एक की जगह अगर सौ होती तब भी कम है एमपी वाले बच्चों के लिए तो, क्योंकि एमपी विद्युत विभाग में पिछले सात साल से वैकेंसी आई नहीं है। इन्हीं भर्तियों के सहारे बच्चे टिके हुए और उनको ये मौका मिल रहा है, तो क्या करें। आंध्र प्रदेश वाइजैग वालों में दो, एक और दो सीट है, यानी इलेक्ट्रिशियन की यहाँ भी एक ही सीट है। खैर आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, पूरी क्वालिफिकेशन और वो सब तो देख ही लीजिएगा, ठीक है। बात करें अगर एज के लिए तो बहुत लंबा चौड़ा क्राइटेरिया दिया है, बहुत छूट दी है। 35 ईयर मैक्सिमम एज है, यानी 18 से लेकर 35 वर्ष की एज तक आपको छूट मिली है यहाँ पर। और हमेशा बोलता आया हूँ कि ये जो क्राइटेरिया होता है ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए होता है, यानी जो ओपन कैटेगरी होती है उन बच्चों के लिए ये है क्राइटेरिया। तो अगर हम रिजर्व कैटेगरी की बात करेंगे तो ओबीसी वाले बच्चों को तीन वर्ष का रिलैक्सेशन यानी छूट यहाँ पर मिल जाएगी। वहीं एससी और एसटी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच वर्ष का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा, यानी चालीस वर्ष तक फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो मौका तो है, फ़ायदा उठाना चाहिए। अगर थोड़ा सा पे स्केल पर नज़र डालें तो ट्रेनिंग पीरियड रहेगा आपका दो साल का। ट्रेनिंग पीरियड के दौरान आपको बीस हज़ार रुपये पर मंथ मिलेंगे और उसके बाद रेगुलर कर देंगे, जहां बाईस हज़ार रुपये आपका इनिशियल पे स्केल होगा, यानी पहली बेसिक होगी। उसके बाद में एज के और वो सब लगते रहेंगे, उन पर अभी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। बाईस हज़ार से अट्ठासी हज़ार वाला आपको ग्रेड रखेंगे, ग्रेड थर्ड में रखेंगे। यहाँ पर जो ट्रेनिंग आपकी सक्सेसफुल होगी उसके बाद में ट्रेनिंग का पूरा डेटा मैं आपको दे दूंगा, कितने टाइम की कितनी ट्रेनिंग है, ठीक है। सीटों की संख्या के बाद मेन पॉइंट आता है बच्चों के लिए क्वालिफिकेशन का, ठीक है ना। हम यहाँ सोचते हैं कि क्वालिफिकेशन का पता लगे पहले ज़रूरी है, तो बिल्कुल आ जाइए, हम आ चुके हैं क्वालिफिकेशन पर।
नज़र डालते हैं क्या मांग रहा है। ट्रेडमैन ट्रेनिंग आईटीआई फिटर और इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चों के लिए ध्यान से सुनिएगा, बड़ी टेढ़ी शर्त रखी है। आईटीआई हो इलेक्ट्रीशियन में, पहले इलेक्ट्रीशियन की बता रहा हूँ, या एनएसी हो, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट हो इलेक्ट्रीशियन में, प्लस एक, ध्यान से सुनते जाना, एक क्वालिफिकेशन है। सेकंड क्वालिफिकेशन है कि आपके पास दो वर्ष का सर्टि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी होना चाहिए ट्रेड से। अब देखो भाई, आज ही एक मैंने वीडियो डाला था मॉर्निंग में कि अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो एक साल का तो वो एक्सपीरियंस काउंट हो जाएगा। एक साल का एक्सपीरियंस कहीं और से आपने काम किया है तो वो बनवा लो, दो साल का एक्सपीरियंस आपका ऐसे पूरा हो सकता है। लेकिन तीसरी चीज़, फॉर इलेक्ट्रीशियन ट्रेड, अगर आप इलेक्ट्रीशियन से है तो वैलिड स्टेटरी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। सिचुएटरी लाइसेंस आप कहाँ से बनवा सकते हैं? जो आपका स्टेट इलेक्ट्रो जो बोर्ड होता है ना, यहाँ से बनता है। तो ये तीन चीज़ें इलेक्ट्रीशियन वालों के पास होनी चाहिए। क्या क्या? इलेक्ट्रीशियन आईटीआई, दो वर्ष का एक्सपीरियंस और उसके बाद में एक लाइसेंस जो वर्कमैन इलेक्ट्रीशियन के नाम से आपको मिल जाएगा, वो ले सकते हैं। फिटर वाले बच्चों के लिए सिंपल सा है, आईटीआई फिटर और दो साल का एक्सपीरियंस, बस और कुछ भी नहीं है। फिटर में आईटीआई, दो साल का एक्सपीरियंस। अब यहाँ मुझे लगता है इलेक्ट्रीशियन में बहुत सारे बच्चों के पास एक्सपीरियंस नहीं है, लगभग यहाँ से बाहर। बहुत सारे बच्चों के पास लाइसेंस नहीं होगा, लगभग यहाँ से बाहर। कंपटीशन बहुत कम हो गया अपने आप में, यूँ समझ लीजिए आपके लिए। सो इस मौके का फ़ायदा उठाइएगा। बाकी प्लांट ऑपरेटर और है उनके लिए दो वर्ष का एक्सपीरियंस मांगा गया है और कुछ भी नहीं है। रिजर्वेशन के हिसाब से सीटों का डिवाइडेशन किया गया है, वो ज़रूरी नहीं है। एज में जो रिलैक्सेशन मिल रहा है उस पर चर्चा मेरी पहले ही हो चुकी है, किसको कितनी छूट मिलेगी, है ना। हम चलते हैं सिलेबस की तरफ, एग्जाम पैटर्न की तरफ, वो ज़्यादा ज़रूरी है। ऑनलाइन अप्लाई होगा। सिलेक्शन मोड पर आते हैं। देखो सिलेक्शन मोड के लिए आपका एक रिटन टेस्ट होगा जो सीबीटी मोड में होगा, उसके बाद में स्किल टेस्ट होगी और वो कह रहे हैं कि हम साइको भी ले सकते हैं, लेकिन साइको आईटीआई वालों का नहीं लिया जाएगा। इसमें दो ही चीज़ें होगी, कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी टेस्ट होगा और उसके बाद में स्किल टेस्ट भी आपको देना पड़ेगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में क्या आएगा देखिएगा। अच्छा बता दूं आपको, इसका प्रीवियस पेपर हम यूट्यूब पर हल करवा चुके हैं। वैसे अब आंसर की मिल नहीं रही, वो पता नहीं कहाँ है, किसमें है, देखनी पड़ेगी। तो आपके Lifetime membership में ऐड करवा देंगे। Lifetime membership हमारे ऐप में अवेलेबल है, आप ज्वाइन कीजिए। वहाँ हम इसी तरह के भर्तियों के जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर होते हैं उनके ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर और आंसर की वहाँ आपको प्रोवाइड करवाते हैं। सो आप Lifetime membership जरूर ज्वाइन करें। आप में से किसी के पास अगर ये पेपर हो तो हमें सेंड करना, उसको हम अब डिजिटल बोर्ड पर आपको दोबारा हल करवा देंगे। एक बार तो करवाया हुआ है, ठीक है ना। आ जाइए पेपर की तरफ चलते हैं। वन एंड हाफ यानी नब्बे मिनट का समय मिलेगा आपको।
100 क्वेश्चन आएंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इसलिए पूरा पेपर अटेंड करना है, छोड़ना कुछ भी नहीं है। अब आते हैं पेपर में क्या आएगा। पेपर में आएगी दो चीज़ें। पेपर फर्स्ट जो होगा उसमें 50 क्वेश्चन आएंगे आपकी पूरी पूरी ट्रेड से रिलेटेड, यानी इलेक्ट्रिशियन हो तो इलेक्ट्रिशियन के 50 क्वेश्चन, प्रीवियस पेपर पढ़ कर जाना, हमने हल करवा रखा है आपको। अगर उसके बाद में बात करें पार्ट सेकंड की, तो उसमें 50 क्वेश्चन आएंगे और वो 50 क्वेश्चन नॉर्मल जो मैं पिछले 3 सालों से आपको बोलता हुआ आ रहा हूँ कि ये 5 चीज़ें पढ़ लो, ये 5 सब्जेक्ट पढ़ लो, कौन कौन, जनरल नॉलेज या जनरल अवेयरनेस। इसी पर आधारित टेस्ट सीरीज आपको हमारे ऐप में मिल जाएगी। टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिएगा प्रैक्टिस करने के लिए। रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथमेटिक्स और उसके बाद में जनरल इंग्लिश। तो ये रहेंगे सारे के सारे आपके 100 क्वेश्चन। बता चुका हूँ, करवा चुका हूँ, पूरा पेपर टेक्निकल वाला हल करवाया हुआ है और बाकी इनकी टेस्ट सीरीज हम आपको प्रोवाइड करवा चुके हैं। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, उसकी ज़रूरत नहीं है। रिटन टेस्ट कहाँ होंगे देखिएगा, एग्जाम देने के लिए कहाँ जाना होगा, मुंबई, भोपाल, विशाखापट्टनम, तिरुवनंतपुरम, कोची, चेन्नई, नागरकोइल, कटक और भुवनेश्वर। इतने ही सिटीज़ है जहाँ एग्ज़ाम होगा और आपको एग्ज़ाम देने के लिए जाना पड़ेगा भाई, ठीक है ना। अगर इच्छा हो तो फॉर्म भर देना। वेटिंग लिस्ट निकालेंगे, सर्विस बॉन्ड है, 3 साल तक आप नौकरी छोड़ नहीं पाएंगे, उसकी फ़िलहाल ज़रूरी नहीं है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग तो वो प्रोजेक्ट के लिए ही होगी। हाँ, अप्लीकेशन फ़ीस पर आते हैं, 500 रुपये देने पड़ेंगे अनरिजर्व, EWS, OBC वालों को। फॉर्म की फ़ीस कितनी है? 500 रुपये। बाकी रिजर्व कैटेगरी वाले बच्चे, फीमेल और फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे जितने भी हैं उन सबको फीस से मुक्त रखा गया है, एक्स सर्विसमैन को भी मुक्त रखा गया है, ठीक है। irel.co.in वेबसाइट पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं और, और बाकी डिटेल देखने के लिए आप ये पूरा PDF नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा। PDF नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चैनल से अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, जुड़े हैं पहली बार ही, तो सब्सक्राइब चैनल को करिएगा, पहला काम आपका यही है। और ऐप डाउनलोड कर लेना हमारा, इसकी टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी, Lifetime membership आप ज्वाइन करें, प्रीवियस एग्जाम पेपर आपको मिल जाएंगे। अभी के लिए बस इतना ही अपडेट था। वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, शेयर करने का काम ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।